नमस्कार दोस्तों, Examophobia YouTube Channel में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग बीपीएससी पीटी एग्जाम का टेस्ट सीरीज नंबर 14 डिस्कस करेंगे। करंट अफेयर स्पेशल में आज हम लोगों के पास 60 प्लस एमसीक्यूज हैं, साथ ही में उनका डिस्क्रिप्शन भी है। जो आने वाले कुछ एग्जाम है, बीपीएससी बिहार दरोगा, BPSC auditor, Bihar transport inspector इत्यादि एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, अक्टूबर 2020 में चुनाव आयोग ने किस राजनेता को प्रदान की गई स्टार प्रचारक का दर्जा समाप्त कर दिया है? अक्टूबर 2020 में हो रहे चुनाव में चुनाव आयोग ने किस राजनेता को मिले स्टार प्रचारक के दर्जे को समाप्त कर दिया है? तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, कमलनाथ, जो मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं और वो जो है चुनाव प्रचार के दौरान डबरा की विधायक इमरती देवी पर जो है गलत बयानबाजी के चलते उनको स्टार प्रचारक की सूची से बर्खास्त कर दिया गया था चुनाव आयोग द्वारा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दूसरा, अक्टूबर 2020 में किस देश ने चिरस्थायी बीमारी की दशा में इच्छा मृत्यु को वैधानिक दर्जा देने के पक्ष में मतदान करवाया है? अक्टूबर 2020 में किस देश, देश ने चिरस्थायी बीमारी की दशा में इच्छा मृत्यु को वैधानिक दर्जा देने के पक्ष में मतदान कराया है? तो उस देश का नाम जो है न्यूजीलैंड है। सी ऑप्शन सही है। न्यूजीलैंड के लोगों ने यूथेनेसिया यानी इच्छा मृत्यु को वैध बनाने के लिए भारी समर्थन दिया है। इस मुद्दे पर 17 अक्टूबर को हुए मतदान के शुरुआती नतीजे आ चुके हैं, जिसके तहत 65% से ज़्यादा लोग इच्छा मृत्यु का अधिकार चाहते हैं। इच्छा मृत्यु पर जनमत संग्रह देश के आम चुनाव के साथ ही करा लिया गया था। इन चुनावों में प्रधानमंत्री जेसिंडा आर्डर्न को भारी जीत मिली थी और लास्ट शुक्रवार को वोटों की गिनती से पता चला कि पैंसठ पॉइंट दो फीसदी लोग यूथेनेसिया के पक्ष में यानी इच्छा मृत्यु के पक्ष में, जबकि तैंतीस पॉइंट आठ फीसदी लोग इसका विरोध कर रहे हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीसरा, पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020 के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? पहला है यह सूचकांक नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है, यह गलत है बिल्कुल। दूसरा है लघु राज्य श्रेणी में गोवा को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, ये बिल्कुल सही है। बड़े राज्यों में केरल को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, ये भी सही है। यानी सही जवाब बी ऑप्शन, केवल दूसरा और तीसरा। इसको जो है पब्लिक अफेयर सेंटर द्वारा जारी किया जाता है। पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2020 में केरल को बड़े राज्यों की श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ शासित राज्य घोषित किया गया है, जबकि उत्तर प्रदेश निचले पायदान पर बड़े राज्यों की सूची। बड़े राज्यों की श्रेणी में Uttar Pradesh minus one point four six one जो है स्कोर किया है। वहीं Orissa minus one point two zero one, Bihar minus one point one five eight public affairs index 2020 की रैंकिंग में सबसे निचले स्थान पर थे। छोटे राज्यों की श्रेणी में गोवा 1.745 अंकों के साथ पहले स्थान पर, जबकि मेघालय पॉइंट सेवन नाइन सेवन और हिमाचल प्रदेश पॉइंट सेवन टू फाइव क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं। नकारात्मक अंकों के साथ सबसे खराब प्रदर्शन Manipur minus point three three, Delhi minus point two eight nine, Uttarakhand point two double seven कर रहा है स्कोर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, किस जगह विश्व का अब तक का सबसे बड़ा तकनीकोन्मुखी बाल पोषण पार्क दर्पण भूल भुलैया का उद्घाटन किया गया है? सबसे बड़ा तकनीक तकनीकी बाल पोषण पार्क दर्पण भूल भुलैया का उद्घाटन किया गया है। तो इसका उद्घाटन कहाँ हुआ है? केवड़िया में। ये केवड़िया कहाँ पड़ता है? गुजरात के नर्मदा जिले में स्थित केवड़िया में समन्वित विकास कार्यक्रम के तहत आरोग्य वन, आरोग्य कुटीर, एकता मॉल, बाल पोषण पार्क आदि परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया। यह विश्व का अब तक का सबसे बड़ा तकनीकोन्मुखी बाल पोषण पार्क है जो पैंतीस हजार वर्ग फीट क्षेत्र में फैला हुआ है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, अक्टूबर 2020 में सर्वोच्च न्यायालय ने किस विषय पर न्याय निर्णय में मिरर ऑर्डर सिद्धांत का उपयोग किया है? सर्वोच्च न्यायालय ने किस विषय पर मिरर ऑर्डर सिद्धांत का उपयोग किया है? तो इसका सही जवाब है सी आंसर, बाल अभिरक्षा के लिए मिरर ऑर्डर सिद्धांत का उपयोग किया सर्वोच्च न्यायालय ने। जब एक अदालत किसी बच्चे को किसी विदेशी देश में हस्तांतरित करने की अनुमति देती है तो यह एक शर्त लगा सकती है कि विदेशी अधिकार क्षेत्र में माता-पिता को भी वहां सक्षम अदालत से बच्चे के लिए हिरासत का समान आदेश प्राप्त करना चाहिए। इस तरह के आदेश को ही मिरर ऑर्डर कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, बैसिया कार्स्ट गुफा जहां डेनिसोवान मानव की मौजूदगी की पुष्टि की गई है कहाँ स्थित है? डेनिसोवान मानव की पुष्टि की गई है वह कहाँ स्थित है? बैसिया कार्स्ट गुफा कहाँ स्थित है? सिक्स का सही जवाब है सी आंसर, ये जो है तिब्बत में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, धरनी पोर्टल के शुभारंभ के साथ किस राज्य में संपत्तियों का पंजीकरण फिर से शुरू हुआ है? धरनी पोर्टल के माध्यम से किस राज्य में संपत्तियों का पंजीकरण शुरू किया गया है? तो इसका सही जवाब है सी आंसर, तेलंगाना में जो है डिजिटलाइज्ड भूमि रिकॉर्ड और संपत्तियों के पंजीकरण के लिए धरनी पोर्टल लॉन्च किया गया है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ, टाइफून गोनी की वजह से किस देश में कम से कम दस लोगों की मृत्यु हो गई? यह है एक प्रकार का तूफान है जो है फिलीपींस में आया था। आंसर बी सही है। नेक्स्ट है question number nine, the Roshni act के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? The Roshni act के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह जम्मू कश्मीर में लागू एक अधिनियम है। अधिनियम भूमि स्वामित्व से संबंधित है, बिल्कुल सही है। अधिनियम को शून्य घोषित कर दिया गया, ये भी सही है। इस, इसका मतलब डी आंसर सही है, पहला, दूसरा और तीसरा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दसवां, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही नहीं है? पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही नहीं है? यह मध्य प्रदेश में स्थित तीसरा यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व है, यह बिल्कुल सही है। यह भारत में बारहवां यूनेस्को बायोस बायोस्फीयर रिजर्व है, यह भी सही है। इसमें पन्ना टाइगर रिजर्व भी सम्मिलित है, यह भी सही है। यह मध्य प्रदेश के पन्ना एवं सागर जिलों में विस्तृत है, यह गलत है, यानी यही सही है। ये जो सागर की जगह छतरपुर है। ये जो पंचमढ़ी और अमर, अमरकंटक के बाद पन्ना मध्य प्रदेश राज्य में तीसरा यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व बन गया। पहले से कौन है? पंचमढ़ी और अमरकंटक। पन्ना भारत में बारहवां यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व है। इस तरह अब दुनिया भर में के दुनिया भर में एक सौ उनतीस देशों में बायोस्फीयर रिजर्व की संख्या सात सौ चौदह हो गई है। पन्ना नेशनल पार्क शुरू में उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापित किया गया था। उन्नीस सौ नब्बे के दशक में इसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। यह मध्य प्रदेश के उत्तर में पन्ना और छतरपुर जिलों में फैला हुआ है, यानी सागर गलत है तो इसलिए डी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किस राज्य लोक सेवा आयोग ने राज्य सिविल सेवा परीक्षा के आवेदन पत्र में लिंग श्रेणी में एक विकल्प के रूप में ट्रांसजेंडर की शुरुआत की है? यानी किस राज्य ने अपनी लोक सेवा परीक्षा में आवेदन पत्र में लिंग श्रेणी में एक परिवर्तन किया जिसके तहत एक नया लिंग जोड़ा गया ट्रांसजेंडर, उस जो है राज्य का नाम बताना है। तो इसका सही जवाब है बी ऑप्शन, असम ने इसकी शुरुआत की है। सिविल सेवा परीक्षा फॉर्म के लिंग श्रेणी में ट्रांसजेंडर विकल्प जोड़ने के लिए कतार समुदाय के बारे में सकारात्मक विकास असम देश का पहला राज्य बन गया है। ऐसा करने वाला असम पहला राज्य बन गया। असम लोक सेवा आयोग एपीएससी द्वारा आयोजित संयुक्त प्रतियोगी प्रारंभिक परीक्षा सीसीई 2020 के लिए दो ट्रांसजेंडर व्यक्तियों ने उम्मीदवारों के रूप में आवेदन किया है। यानी ये जो 2020 का फॉर्म भराया गया इसमें दो ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर व्यक्तियों ने आवेदन किया है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, भारत के पहले सौर ऊर्जा चालित लघु रेलवे को किस स्थान पर चालू किया गया है? भारत के पहले सौर चालित लघु रेलवे को किस स्थान पर चालू किया गया है? तो ये जो है केरल के वेली में इसको चालू किया गया है। केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन ने वेली टूरिज्म विलेज में सौर ऊर्जा से चलने वाली देश की अपनी तरह की पहली लघु ट्रेन का उद्घाटन किया। यह रेलगाड़ी विशेष रूप से बच्चों के लिए आकर्षण का केंद्र होगी। यह 60 करोड़ रुपए की लागत से चलने वाली परियोजना का एक हिस्सा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मालाबार युद्धाभ्यास 2020 के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? यह मालाबार का चौबीसवां संस्करण है, ये बिल्कुल सही है पहला कथन। दूसरा है, इस अभ्यास में भारत के अलावा अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया के नौसेना ने हिस्सा लिया और इसका पहला चरण विशाखापट्टनम में नवंबर 2020 में आयोजित हुआ। तीन से छः नवंबर के बीच में बंगाल के खाड़ी में विशाखापट्टनम के तट पर इसकी शुरुआत की गई, यानी डी ऑप्शन सही है, पहला, दूसरा, तीसरा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौदह, किस राज्य सरकार द्वारा जेसी डैनियल पुरस्कार प्रदान किया गया? किस राज्य सरकार द्वारा जेसी डैनियल पुरस्कार प्रदान किया गया? तो ये जो है केरल सरकार द्वारा ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। यह जो है डैनियल अवार्ड केरल सरकार द्वारा मलयालम सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। इस पुरस्कार का नाम जेसी डैनियल के नाम पर रखा गया है। उन्हें मलयालम सिनेमा की पहली मूक फिल्म बनाने का श्रेय दिया जाता है। इस पुरस्कार के विजेता को पाँच लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत में टेलीविज़न रेटिंग एजेंसियों पर दिशा निर्देशों की समीक्षा के लिए कौन सी समिति गठित की गई है? भारत में टेलीविज़न रेटिंग एजेंसियों पर दिशा निर्देशों की समीक्षा के लिए कौन सी समिति गठित की गई है? तो इसका सही जवाब है सी आंसर, शशि शेखर वेमपति समिति गठित की गई है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने 2014 में मंत्रालय द्वारा अधिसूचित भारत में टेलीविज़न रेटिंग एजेंसियों पर दिशा निर्देश की समीक्षा के लिए एक समिति का गठन किया गया था। इस चार सदस्यों वाली इस समिति की अध्यक्षता प्रसार भारती के मुख्य कार्यकारी अधिकारी श्री शशि एस वेमपति द्वारा की जा रही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सोलह, सितारे गैती और सृष्टि गैती पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में दिए गए हैं? ये जो है बायोटेक स्टार्टअप के लिए ये पुरस्कार दिए गए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्रह, फोर्टिफाइड चावल एवं इसके वितरण की पायलट स्कीम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? फोर्टिफाइड चावल एवं इसके वितरण की पायलट स्कीम के तहत कौन सा कथन सत्य है? यह केंद्रीय क्षेत्र की पायलट स्कीम है, ये बिल्कुल कथन सत्य है। यह पायलट स्कीम को 2019-20 से आरंभ करके तीन वर्षों के लिए मंजूर किया गया, ये भी सही है। फोर्टिफाइड चावल की खरीद एवं वितरण की जिम्मेदारी भारतीय खाद्य निगम को सौंपी गई है, ये भी कथन सही है, यानी डी ऑप्शन सही है, पहला, दूसरा और तीसरा। इसके तहत पोषण युक्त चावल यानी फोर्टिफाइड राइस तैयार किया जाएगा और उसे देश भर में सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के जरिए बांटा जाएगा। इस योजना के तहत पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरुआत में पंद्रह राज्यों में इस योजना को लागू किया जाएगा। इस पायलट प्रोजेक्ट को 2019-20 से अगले तीन वर्ष साल के लिए मंजूरी प्रदान की गई है। फोर्टिफाइड चावल की खरीद एवं वितरण की जिम्मेदारी भारतीय खाद्य निगम को सौंपी गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अठारह, कुपोषित बच्चों की स्वास्थ्य स्थिति में सुधार लाने के लिए किस राज्य में मिशन संपूर्ण की पहल की गई है? कुपोषित बच्चों की स्वास्थ्य स्थिति में सुधार लाने के लिए किस राज्य में मिशन संपूर्ण की शुरुआत की गई है? तो अठारह का सही जवाब है ए आंसर, असम में इसकी शुरुआत की गई है मिशन संपूर्ण की। अगला है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हाल ही में किस देश ने भारतीय सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे को अपनी सेना के जनरल मानद की उपाधि प्रदान की है? तो नेपाल ने किया है, सी आंसर सही है। नेपाल की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे को जन, general of the Nepal army के मानद उपाधि से सम्मानित किया है। अगला क्वेश्चन नंबर बीस, आरबीआई की हाल ही में घोषित को lending model C L C L M योजना किसके लिए है? ये जो है प्राथमिकता क्षेत्र के लिए इस योजना को लॉन्च किया गया है आरबीआई आरबीआई द्वारा। सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, प्रधानमंत्री ने नवंबर 2020 में किस राज्य के हजीरा एवं घोघा के बीच रोप पैक्स सेवा का उद्घाटन किया है? हजीरा एवं घोघा के बीच रोप पैक्स सेवा का उद्घाटन किया है। तो इसका सही जवाब है डी आंसर, गुजरात में। अगला है क्वेश्चन नंबर बाईस, व्हाट्सएप भुगतान सेवा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? व्हाट्सएप भुगतान सेवा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसे 20 मिलियन के अधिकतम पंजीकृत उपभोक्ता आधार के साथ शुरू करने की अनुमति दी गई है। पहला कथन बिल्कुल सही है। दूसरा, यूपीआई में संशोधित किए गए लेन देन की कुल मात्रा का 30 प्रतिशत की सीमा व्हाट्सएप पर लागू है, यह भी सही है। भुगतान के लिए व्हाट्सएप का उपयोग करते समय प्रत्येक लेन देन के लिए व्यक्तिगत यूपीआई पिन दर्ज करना होगा, यह भी सही है, यानी डी ऑप्शन सही है, पहला, दूसरा और तीसरा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेईस, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एवं संबंधित क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन पर आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एवं संबंधित क्षेत्रों में वायु प्रबंधन गुणवत्ता प्रबंधन पर आयोग का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका नए अध्यक्ष हैं एम एम कुट्टी को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस देश ने नवंबर 2020 में ट्रांसजेंडर मुस्लिमों के लिए पहला इस्लामिक स्कूल खोले जाने की घोषणा की है? जो ट्रांसजेंडर मुस्लिमों के लिए पहला इस्लामिक स्कूल खोलने की घोषणा की है, तो इसकी घोषणा बांग्लादेश ने किया है। बी ऑप्शन सही है। बांग्लादेश की राजधानी ढाका में तीसरे जेंडर यानी ट्रांसजेंडरों के लिए एक अलग स्कूल खोला गया है। ये एक धार्मिक स्कूल है। यहाँ पर डेढ़ सौ से अधिक छात्र अध्ययन कर रहे हैं। निजी तौर पर वित्त पोषित इस मदरसे में इस्लामिक व व्यावसायिक विषयों को पढ़ाया जा रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, नवंबर 2020 में किस राज्य ने एक विधेयक पारित कर पंचायत प्रतिनिधियों के वापस बुलाने यानी राइट टू रिकॉल का प्रावधान किया है? इसका सही जवाब है डी आंसर, हरियाणा ने राइट टू रिकॉल का प्रावधान किया है। राइट टू रिकॉल नामक एक विधेयक हरियाणा सरकार ने विधानसभा में पारित किया है, जिसके तहत पंचायत चुनाव से कोई भी प्रतिनिधि जीत के आता है, यदि वो कुछ वर्षों पश्चात या कुछ समय पश्चात अपने क्षेत्र में अच्छा काम नहीं करता है तो वहाँ के जो रहने वाले लोग हैं उस पंचायत क्षेत्र के, वो वापस वोटिंग के सिस्टम से ही उसकी जो है प्रधानी खारिज करवा सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, हाल ही में कौन सा बल्लेबाज टी ट्वेंटी क्रिकेट में एक हज़ार छक्के लगाने का विश्व रिकॉर्ड स्थापित कर चुका है? तो इसका सही जवाब है ए ऑप्शन, क्रिस गेल ने एक हज़ार छक्के लगाने का टी ट्वेंटी में विश्व रिकॉर्ड स्थापित कर रखा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, केंद्र सरकार ने सैनिक स्कूलों में ओबीसी को निम्न में से कितने प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? केंद्र सरकार ने सैनिक स्कूलों में ओबीसी को कितने प्रतिशत आरक्षण प्रदान करने की घोषणा की है? सही जवाब है सी आंसर, सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण प्रदान किया जाएगा। केंद्र सरकार ने सैनिक स्कूलों में ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण प्रदान करने की घोषणा की है। रक्ष, ये जो है रक्षा मंत्रालय के तहत कार्य करने वाले सैनिक स्कूल सोसाइटी देश में तैंतीस आवासीय विद्यालयों का प्रबंधन करती है। यह आरक्षण नीति शैक्षणिक सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस से लागू होगी। सरकार के अनुसार प्रत्येक सूची में पंद्रह प्रतिशत सीट, सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित होंगी, साढ़े सात प्रतिशत सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए और सत्ताईस प्रतिशत सीटें गैर क्रीमी लेयर ओबीसी के लिए आरक्षित होंगी।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, निम्न में से किसने अमेरिकी चुनाव के इतिहास में सबसे ज़्यादा वोट हासिल करने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है? अभी हाल ही में जो अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव हुए हैं उसमें जो बाइडन ने सर्वाधिक वोट हासिल करने का रिकॉर्ड स्थापित किया है। अमेरिकी इतिहास में जो बाइडन राष्ट्रपति पद के पहले ऐसे उम्मीदवार बन गए हैं जिन्हें अब तक के इतिहास में सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं। उन्होंने पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। स्थानीय मीडिया के अनुसार जो बाइडन को अब तक जो है seven two zero four nine three four one vote मिले हैं, जो अमेरिका के किसी राष्ट्रपति उम्मीदवार को मिलने वाला सबसे ज़्यादा वोट है। इससे पहले साल 2008 में बराक ओबामा को six nine four nine eight five one six vote मिल चुके हैं, जबकि साल उन्नीस सौ छियानवे में बिल क्लिंटन को four seven four zero double one eight five vote मिले थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतीस, विश्व वन्यजीव कोष डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की एक रिपोर्ट के अनुसार साल 2050 तक भारत के कितने शहरों पर पानी का संकट होगा? तो इसका सही जवाब है सी आंसर, तीस शहरों में भारत के जो है पानी का गहरा संकट खड़ा हो जाएगा 2050 तक। किसने कहा है? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ ने, विश्व वन्यजीव कोष ने। हाल ही में विश्व वन्यजीव कोष द्वारा एक सर्वेक्षण किया गया जिससे पता चला है कि भारत में स्थित तीस शहरों में 2050 तक पानी के तीव्र जोखिम का सामना करना पड़ सकता है। इन शहरों में जयपुर सूची में सबसे ऊपरी पायदान पर, इसके बाद इंदौर, ठाणे, मुंबई, कोलकाता, दिल्ली इत्यादि शहर हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार शहरों को पानी के जोखिम से बचाने के लिए आर्द्र भूमि को बहाल करना महत्वपूर्ण है। इससे शहरों को पानी की कमी और बाढ़ के दुष्चक्र से बाहर आने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीस, भारतीय रेलवे ने हाल ही में किस अभियान की शुरुआत की है जिससे ट्रेन में अकेली महिला को यात्रा के दौरान पूर्ण सुरक्षा एवं हर संभव सहायता प्रदान करने का संकल्प दिया जा सके? तो उस पहल का नाम मेरी सहेली नामक पहल है, जिसके तहत भारतीय रेलवे में सफ़र करने वाली महिला को जो है पूर्ण सुरक्षा और हर संभव सहायता प्रदान की जा सकेगी। क्वेश्चन नंबर इकतीस, जम्मू और कश्मीर के अलावा किस राज्य के यंग यांग क्षेत्र में केसर का उत्पादन किया जा रहा है? जम्मू कश्मीर के अलावा किस अन्य राज्य के यंग यांग क्षेत्र में केसर का उत्पादन किया जा रहा है? तो इसका सही जवाब है सी आंसर, सिक्किम में पड़ता है यंग यांग क्षेत्र, जहाँ पर केसर का उत्पादन किया जा रहा है। पहले जम्मू कश्मीर में केसर का उत्पादन किया जा रहा था, लेकिन अब पूर्वोत्तर क्षेत्रों में भी किया जा रहा है। केंद्र सरकार ने एक योजना ले पे काम कर रही है जिसके तहत ऐसी अनुकूल परिस्थितियां क्रिएट की जा रही हैं जिसके तहत पूर्वोत्तर में भी केसर की खेती हो सके। इसके तहत कश्मीर के उत्तर पूर्व राज्य के सिक्किम के दक्षिणी भाग यंग यांग में केसर के पौधों में फूल लगना शुरू हो गए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, नासिका बत्रा यच सहेद्रेसिस नामक एक दुर्लभ प्रजाति किसकी है? ये प्रजाति जो है एक प्रकार की मेढक की है। तो सही जवाब है बी आंसर, मेढक की प्रजाति है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, भारत ने जीएमसीपी के लिए किस देश को 500 मिलियन डॉलर का पैकेज प्रदान करने की घोषणा की है? भारत ने जीएमसीपी के लिए किस देश को 500 मिलियन डॉलर का पैकेज प्रदान करने की घोषणा की है? तो इसका सही जवाब है भारत ने मालदीव को 500 मिलियन डॉलर का पैकेज प्रदान करने की घोषणा की है, जिसमें आर्थिक सहायता के रूप में 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर प्रदान करेगा और ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर का वित्तीय सहायता प्रदान की है भारत ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, पंद्रहवें वित्त आयोग ने किन वित्त वर्षों के लिए अपनी रिपोर्ट सौंपी है? पंद्रहवें वित्त आयोग ने किन वित्त वर्षों के लिए अपनी रिपोर्ट सौंपी है? तो पंद्रहवें वित्त आयोग ने 2021-22 से 25-26 तक के लिए अपनी रिपोर्ट सौंपी है। ये जो है दिसंबर 2019 में राष्ट्रपति को सौंप दी गई थी ये रिपोर्ट, जिसे सरकार ने एक्शन टेकन रिपोर्ट के साथ संसद में पेश भी कर दिया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में से किसे जनरल असेंबली के सहायक अंग प्रशासनिक और बजटीय प्रश्न पर संयुक्त राष्ट्र सलाहकार समिति के लिए चुना गया है, यानी ए सी ए बी क्यू के लिए चुना गया है? तो उनका नाम जो है विदिशा मैत्रा है, ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, किस देश ने आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच एक नई शांति समझौते की मध्यस्थता की है? इसका सही जवाब है डी आंसर, रूस ने नागोर्नो काराबाख क्षेत्र को लेकर पिछले डेढ़ महीने से भीषण जंग में उलझे आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच जो है मध्यस्थता का काम किया है। उन्होंने उनके बीच चल रहे युद्ध विराम को खत्म कर दिया है और इसकी पहल किसने की है? रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, काबरताल वेटलैंड रामसर स्थल किस राज्य में स्थित है? काबरताल वेटलैंड रामसर स्थल किस राज्य में स्थित है? तो ये जो है बिहार में स्थित है, डी आंसर सही है यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस, infrastructure viability gap funding scheme में सार्वजनिक निजी भागीदारी को वित्तीय सहायता स्कीम किसके लिए है? तो किस क्षेत्र के लिए है? इसका सही जवाब है सी आंसर, इकोनॉमिक और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, शेख खलीफा बिन सलमान अल खलीफा, जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया, किस देश के लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहे?
वे जो हैं बहरीन के जो है लंबे समय तक प्रधानमंत्री रहे। सी आंसर सही है। बहरीन के प्रिंस खलीफा बिन सलमान अल खलीफा का चौरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। सलमान अल खलीफा दुनिया में अब तक के सबसे लंबे कार्यकाल वाले प्रधानमंत्री के रूप में याद किए जाएंगे। उन्होंने 1971 में जब बहरीन स्वतंत्र हुआ था तब से ही देश के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 40। नवंबर 2020 में किस राज्य विधानसभा ने सरना कोड पर एक प्रस्ताव पारित किया है? सरना कोड पर एक प्रस्ताव पारित किया है किस राज्य की विधानसभा ने? तो 40 का सही जवाब है सी आंसर, झारखंड ने सरना कोड पर एक प्रस्ताव पास किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 41, सुर सरोवर नामक नया रामसर स्थल किस राज्य में स्थित है? सुर सरोवर नामक नया रामसर स्थल किस राज्य में स्थित है? 41 का सही जवाब है सी आंसर, उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42, बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य है? बिहार विधानसभा चुनाव हुए थे, ये जो है सत्रहवीं विधानसभा के लिए जो है सदस्यों को नॉमिनेट किया गया है, ये बिल्कुल सही है कथन। दूसरा है 243 सीटों के लिए तीन चरणों में चुनाव हुआ, बिल्कुल सही है, तीन चरणों में चुनाव हुआ। बीजेपी अकेली सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी, ये गलत है, यहाँ पर आरजेडी जो है सबसे बड़ी पार्टी है। तो सही जवाब क्या होगा इसका? इसका सही जवाब है सी आंसर, पहला और दूसरा सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43, नवंबर 2020 में भारतीय सेना ने किस देश को पूरी तरह से प्रशिक्षित 20 सैन्य घोड़े और बारूदी सुरंग का पता लगाने वाले 10 कुत्ते दान में दिए हैं? तो किस देश को दिए हैं? इसका सही आंसर है डी, बांग्लादेश को। भारत बांग्लादेश के द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने के प्रयासों के तहत भारतीय सेना ने बांग्लादेशी सेना को उपहार स्वरूप पूरी तरीके से प्रशिक्षित 20 सैन्य घोड़े और बारूदी सुरंग का पता लगाने वाले 10 कुत्ते प्रदान किए हैं, जिन्हें भारतीय सेना की रिमाउंड एंड वेटरनिटी कॉर्प्स से प्रशिक्षित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 44, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आईपीएल के 13वें संस्करण के बारे में सही है? पहला है कथन, मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल को हराकर पांचवी बार खिताब जीता है, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है दूसरा नंबर, फाइनल मुकाबला दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम पर खेला गया, ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है केएल राहुल ने ऑरेंज कैप जीता जबकि कैगिसो रबाडा ने पर्पल कैप जीता, मतलब तीनों ही कथन सही है, डी ऑप्शन सही होगा यहाँ पे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 45, भारत में हिम तेंदुए की आबादी की पहली जनगणना सर्वप्रथम किस राज्य से शुरू की गई है? भारत में हिम तेंदुए की आबादी की पहली जनगणना सर्वप्रथम किस राज्य से शुरू की गई है? इसका सही जवाब है सी आंसर, उत्तराखंड से की गई है। लेकिन ये चारों राज्यों में हिम तेंदुए पाए जाते हैं, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छियालीस, नवंबर 2020 में गिद्ध पर्यावासों का सर्वेक्षण किस राज्य में शुरू हुआ है? नवंबर 2020 में गिद्ध पर्यावासों का सर्वेक्षण किस राज्य में शुरू हुआ है? तो ये जो गिद्ध पर्यावासों का सर्वेक्षण है ये मध्य प्रदेश में शुरू हुआ है, मध्य प्रदेश में शुरू हुआ है। सी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, वागीर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? वागीर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ये भारतीय नौसेना की तीसरी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी है। ये तीसरी नहीं पांचवी स्कॉर्पियन की श्रेणी की पनडुब्बी है। दूसरा है, ये भारत में बढ़ रही छह कलवारी श्रेणी की पनडुब्बियों का हिस्सा है। ये कथन बिल्कुल सही है। तीसरा कथन है, फ्रांसीसी नौसेना रक्षा और ऊर्जा कंपनी DCNS द्वारा डिजाइन की गई पनडुब्बियों को भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट 75 के हिस्से के रूप में बनाया जा रहा है। ये भी कथन सही है। यानी सही जवाब है बी, केवल दूसरा और तीसरा कथन सत्य है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, किस देश में विश्व स्वास्थ्य संगठन के global centre of traditional medical की स्थापना की जाएगी? किस देश में की जाएगी? विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा ग्लोबल सेंटर ऑफ मेडिकल की स्थापना कहाँ की जाएगी? भारत में की जाएगी। डी आंसर सही है। अभी WHO ने हाल ही में घोषणा की है कि वह global centre for traditional medical की स्थापना के लिए भारत को चुन रहा है, जहाँ पर आयुर्वेद के विस्तार के लिए इस सेंटर की जो है स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनचास, विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम FCRA 2010 के तहत अधिसूचित नए नियमों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन विदेशी धन प्राप्त नहीं कर सकते हैं? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए आंसर, मीडिया से जुड़े व्यक्ति विदेशी धन प्राप्त नहीं कर सकते हैं। लेकिन सरकार ने किन क्षेत्रों पर लगाम लगाई है? विधायिका और राजनीतिक दलों के सदस्य, सरकारी अधिकारी, न्यायाधीश और मीडिया कर्मी आदि को किसी प्रकार के विदेशी अंशदान प्राप्त करने से प्रतिबंधित करता है ये अधिनियम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचास, किस देश ने दुनिया का पहला सिक्स जी उपग्रह लॉन्च किया है? पहला दुनिया का सिक्स जी उपग्रह लॉन्च करने वाला देश जो है चीन है। बी आंसर सही है। चीन ने दुनिया के पहले सिक्स जी एक्सपेरिमेंटल उपग्रह को अंतरिक्ष में भेज दिया है। यह सिक्स जी उपग्रह उन तीन चीनी उपग्रहों में से एक था जिसे अर्जेंटीना की कंपनी सेटेलॉजिक द्वारा विकसित दस वाणिज्यिक रिमोट सेंसिस उपग्रह के साथ सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। यह चीन की चीन की लॉन्ग मार्च श्रृंखला का तीन सौ इक्यावन रॉकेट था।
रिपोर्ट के अनुसार यह तकनीक 5G की तुलना में 100 गुना तेज होने की उम्मीद है। 6G संचार परीक्षण उपग्रह को 12 अन्य उपग्रहों के साथ कक्षा में लॉन्च किया गया है। उपग्रह में प्रौद्योगिकी भी है जो फसल आपदा निगरानी और जंगल की आग की रोकथाम के लिए उपयोग की जाएगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, आत्मनिर्भर भारत 3.0 घोषणा के तहत घर खरीदने वालों के लिए सर्किट रेट और एग्रीमेंट वैल्यू के बीच के अंतर को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? सर्किट रेट और एग्रीमेंट वैल्यू के बीच के अंतर को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो इसका सही जवाब है बी आंसर, बीस प्रतिशत कर दिया गया है। वित्त मंत्री ने सर्किट रेट पर इनकम टैक्स की छूट को बढ़ाकर बीस प्रतिशत कर दिया है। वहीं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने हाउसिंग सेक्टर को राहत देते हुए घर खरीदने वालों और डेवलपर्स को इनकम टैक्स में बड़ी छूट दी है। घर खरीदने पर सर्किट रेट की छूट दस प्रतिशत से बढ़ाकर बीस प्रतिशत कर दिया गया, पहले दस प्रतिशत होती थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बावन, नवंबर 2020 में अंतर्देशीय जल व्यापार और पारगमन मार्ग के लिए प्रोटोकॉल पर बांग्लादेश से पहला वाणिज्यिक शिपमेंट कहाँ प्राप्त हुआ है? बांग्लादेश से पहला वाणिज्यिक शिपमेंट भारत में कहाँ प्राप्त हुआ है? तो ये जो है असम के करीमगंज में प्राप्त हुआ है। कब प्राप्त हुआ है? नौ नवंबर 2020 को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरपन, भारत का पहला चंदन संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जा रहा है? भारत का पहला चंदन संग्रहालय जो है मैसूर में स्थापित किया जा रहा है। डी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौवन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किनके एक सौ इक्यावनवीं जयंती समारोह के अवसर पर स्टैच्यू ऑफ पीस का अनावरण किया है? स्टैच्यू ऑफ पीस का अनावरण किया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए आंसर, श्री वल्लभ सुरीश्वर जी महाराज की एक सौ इक्यावनवीं जयंती पर स्टैच्यू ऑफ पीस का अनावरण किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचपन, किस महासागर में त्रिस्तान दा कुन्हा नामक विशाल समुद्री संरक्षित क्षेत्र आरंभ किया गया है? तो ये त्रिस्ता त्रिस्तान दा कुन्हा नामक विशाल समुद्री क्षेत्र जो है हिंद महासागर में आरंभ किया गया है। सी आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छप्पन, किस राज्य ने राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 समारोह में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 के समारोह में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाला राज्य तमिलनाडु है। ए आंसर सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, हाल ही में किस फार्मूला वन ड्राइवर ने टर्किश ग्रां प्री खिताब को जीतकर अपना सातवां विश्व चैंपियनशिप खिताब जीत लिया है? तो इसका जो सही जवाब है ए आंसर, लुइस हैमिल्टन ने टर्किश ग्रां प्री खिताब को जीतकर अपना सातवां विश्व चैंपियनशिप खिताब जीत लिया है और उन्होंने इसके साथ ही जर्मनी के दिग्गज माइकल शूमाकर के सबसे ज़्यादा बार विश्व चैंपियन खिताब जीतने के रिकॉर्ड की बराबरी भी कर ली है। हैमिल्टन की इस सीजन की यह दसवीं जीत है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, सौमित्र चटर्जी जिनका हाल ही में निधन हो गया के बारे में कौन सा विकल्प सही नहीं है?
पहला विकल्प है उन्होंने सत्यजीत रे की अपूर्व संसार के साथ अभिनय की शुरुआत की। ये कथन बिल्कुल सही है। उन्होंने कभी राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार नहीं जीता। ये ये कथन गलत है, यानी यही सही है। गलत के लिए पूछ रहा है तो यही सही है। बाकी उन्होंने दादा साहेब फाल्के पुरस्कार भी जीता और उन्हें उन्हें फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार लीजन ऑफ ऑनर से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनसठ, ऑपरेशन थंडर 2020 के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? पहला कथन है यह ऑपरेशन पर्यावरणीय अपराधों से संबंधित है। यह भी सही है। यह इंटरपोल और विश्व सीमा शुल्क संगठन के समन्वय से संचालित किया जाता है। यह भी सही है। इस ऑपरेशन के तहत इंडिया कस्टम्स ने संयुक्त अरब अमीरात भेजे जा रहे लाल चंदन की शिपमेंट को जब्त कर लिया। ये भी बिल्कुल सही है, यानी सही जवाब है डी आंसर, पहला, दूसरा और तीसरा, तीनों ही कथन सत्य हैं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर साठ, किस राज्य ने ऑयल पाम परियोजना की शुरुआत की है? किस राज्य ने ऑयल पाम परियोजना की शुरुआत की है? तो इसका सही जवाब है बी आंसर, मणिपुर ने ऑयल पाम परियोजना की शुरुआत की है।
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।